चलिए दोस्तों, आज हम बहुत ही अच्छे टिप लेके आए हैं। तो ये देखिए, हमने खाली बोतल ले ली है, बोतलें खाली पड़ी ही रहती हैं, तो इसका हम बहुत ही अच्छा उपयोग करेंगे। ये देखिए, चाकू गरम कर लिया हमने, तो इसे हम कट कर लेंगे। ये देखिए, बोतल को इस तरह कट कर लेंगे। ये देखिए, इसे हम निकाल देंगे। ये देखिए, हमने कट कर दिया इसको। अब हम इसे थोड़ा सा नीचे भी कट कर देंगे गोल, चाकू गरम करके थोड़ा सा होल बना लेंगे। ये देखिए, इस तरह कट करके होल बना लेंगे थोड़ा सा। ये देखिए, इस तरह हम ये निकाल देंगे। ये देखिए, ये हमने पन्नी ली है, जो कि पन्नी हम इधर उधर भर के रख देते हैं, वो अच्छी नहीं लगती है। तो ये देखिए, इस तरह हमने ये एक धागा बांध दिया है कोने में दोनों तरफ। अब इसे हम भर के, ये देखिए, सारी पन्नियाँ इसमें भर देंगे और जब भी हम यूज करेंगे तो इसमें से निकाल लेंगे। ये देखिए, इस तरह भर के जब भी यूज करना हो तो इसे आराम से इसमें से निकाल सकते हैं। ये देखिए, अब कहीं भी इसे हम टांग के यूज कर सकते हैं। ये देखिए इस तरह। अगला टिप हमारा, ये देखिए, डस्टबिन की जो हम पन्नी लाते हैं उससे है, तो रोल निकाल के रख देते हैं, इससे ये रोल ख़राब हो जाता है। उसके लिए हम क्या करेंगे, देखिए ये स्टिकर निकाल देंगे, इसे हम इसी में रख देंगे, दोबारा से बंद कर देंगे इसको। ये देखिए, टेप, टेप का भी इसमें काम है, ये बाद में यूज करेंगे हम। अब हम चाकू लेंगे और एक सीधी लाइन कट कर देंगे इसमें। ये देखिए, इस तरह से कट कर देंगे। इस तरह कट लगा के तैयार कर लिया हमने। अब इसे पन्नी को निकालेंगे।
ये देखिए इस तरह निकाल के, ये देखिए इस तरह बंद करके इसे हम दीवार पे लगा देंगे, टेप लगा के। ये देखिए टेप निकाल के इसे लगा देंगे इसमें। ये देखिए इस तरह टेप को कट कर लिया हमने। इसे निकाल के इसमें चिपका देंगे बीच में। दोस्तों अगर हमारी वीडियो पसंद आती है तो लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। ये देखिए इस तरह हम दीवार में चिपका दिया। ये देखिए पहले से ही हमारा एक लगा हुआ है, तो वही हम दिखा रहे हैं आपको। ये देखिए इस तरह पन्नी जब भी निकालनी होती है तो हम इस तरह निकाल लेते हैं और बस उसे छोड़ देते हैं कोने को। अगला टिप हमारा ये देखिए चूड़ियों से है। तो ये हमने ग्लव्स ले लिए हैं जो कि हमारे रखे रहते हैं। जब मेहंदी वेहंदी हम लगाते हैं तो ग्लव्स यूज़ करते हैं, या तो पन्नी यूज़ कर लें या ग्लव्स, दोनों चीज़ें अच्छी रहेंगी। तो ये देखिए हमारी चूड़ियाँ जब टाइट होती हैं थोड़ी सी, उसके लिए क्या करें, ये देखिए इस तरह ग्लव्स को पहनेंगे और हल्का सा हमने इसमें क्रीम लगा लिया या तेल, अच्छे से ये पिन जाती हैं। ये देखिए इस तरह कोई भी दिक्कत नहीं होगी, हाथ भी नहीं छिलेंगे और इन्हें हम आराम से पहन लेंगे। ये देखिए और इन्हें अच्छे से निकाल भी देंगे। ये देखिए इस तरह, ये देखिए इस तरह। अब अगला टिप इसी से है हमारा। ये देखिए इस तरह नहीं चढ़ेंगी क्योंकि टाइट है तो पहनने में बहुत ही ज़्यादा दिक्कत होती है। उसके लिए क्या करें, दूसरा टिप हमारा क्रीम लेंगे और इसमें हाथ में अच्छे से हम लगा लेंगे। ये देखिए इस तरह अब चढ़ाएंगे तो अच्छे से ये चूड़ियाँ चढ़ जाएंगी। ये देखिए इस तरह, ये देखिए बहुत ही अच्छे से निकल भी आती हैं, ना दर्द होगा हाथों में, ना चोट लगेगी, आराम से पहन लेंगे। अगला टिप हमारा है, जब कोलगेट ख़त्म हो जाता है, थोड़ा बहुत रह जाता है, तो उसके लिए क्या करेंगे, निकलता नहीं है। ये देखिए हमने एक बेलन ले लिया है, इसे नीचे से अच्छे से दबाते हुए ऊपर तक ले जाएंगे। ये देखिए दो तीन बार इसी तरह करेंगे। जो भी कोलगेट होगा इसमें पेस्ट जो भी होगा ऊपर आ जाएगा।
ये देखिए, अब इसे हम जो भी थोड़ा बहुत है इसे हम अच्छे से यूज कर सकते हैं। ये देखिए इस तरह। तो अगर दोस्तों हमारी वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.